Hi everyone, welcome back. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक्सेप्शन हैंडलिंग के बारे में। अब देखो, जब भी हम Python का कोड कुछ कोड कर रहे होते हैं तो हमसे कुछ गलतियां हो जाती है या फिर हमारे लॉजिक में कुछ कमी होती है, तो हमें क्या है, Python हमें हेल्प करता है हमारा जो लॉजिक है या हमारी जो एरर्स है उसको फाइंड करने में। अगर ये एरर्स ना हो, ये एरर्स हमें शो ना करे, Python हमें पॉपअप ना करे, एरर ना दिखाए, तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि हमने क्या गलती की है, कहाँ गलती की है। लेट्स से कि हमारे पास 1000 लाइंस का कोड है, अगर वो एरर शो नहीं करता है तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि कहाँ पर हमारे पास एरर आया है। हाँ, तो हमें हर एक लाइन को जाके चेक करना पड़ेगा। अब यहाँ पर क्या है, जैसे कुछ सिंटैक्स एरर होते हैं हमारे पास, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एरर्स होते हैं हमारे पास यहाँ पर। तो एरर में जब भी होता है तो एरर क्या करता है हमारे पास, जब भी कोई एरर होता है हमारे प्रोग्राम में तो वो क्या होता है, प्रोग्राम को स्टॉप कर देता है, तो उसका एग्जीक्यूशन हमारे प्रोग्राम का स्टॉप हो जाता है, मतलब हमारा प्रोग्राम बंद हो जाता है काम करना। अब एरर क्यों आते हैं वो हमने देख लिया कि हमारा कोई तो लॉजिक में गड़बड़ी है या हमारे सिंटेक्स में कुछ गड़बड़ी है या फिर हमने ऐसा कुछ कर दिया है कि हमारी जो मशीन है उसको हैंडल ही नहीं कर पा रही है, है ना। हमारा जो प्रोसेसिंग पावर है उतना है ही नहीं जितना हम काम करवाना चाह रहे हैं उससे, तो हमें कुछ वहाँ से एरर्स मिलते हैं। तो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एरर्स हैं हमारे पास Python में। फर्स्ट हम बात करते हैं सिंटैक्स एरर के बारे में। सिंटैक्स एरर क्या होता है कि जैसे कि हमने जो हमारा Python का कोड लिख रहे हैं उसमें हमने सिंटैक्स में कुछ रॉन्ग लिख दिया है, है ना। जैसे कि हमारा इंडेंटेशन का कुछ प्रॉब्लम है, कहीं हमें कोलन लगाना था, हमने कोलन नहीं लगाया है, है ना। पैरेंथेसिस अनबैलेंस्ड है हमारे पास, मिसिंग कोलन है या कोई कीवर्ड मिसिंग है। तो इन सभी में हमारे पास एक एरर आता है, वो है सिंटैक्स एरर। एग्जाम्पल कर कर देखते हैं सिंटैक्स एरर का। जैसे कि मैं बोलता हूँ आपको, आ, मेरे पास एक ए है और मैंने इसमें डाल दिया टेन और मैं चेक करता हूँ कि मेरा जो बी है वो ट्वेंटी है। अब मैं एक if else condition लिखता हूँ कि A equal to equal to B के है क्या, और मैं एंटर एंटर करता हूँ यहाँ पर और मैं मैंने क्या किया, प्रिंट कर दिया। अब मैं अपना कोड चलाता हूँ, राइट, ऐसा ही तो करते हैं। तो मैंने क्या किया, इफ और लॉजिक मेरा सही सही है बिल्कुल, है ना। तो मैं क्या करूंगा, प्रिंट कर दूंगा यहाँ पर नंबर्स आर इक्वल. तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, नंबर्स आर इक्वल. अब मैंने मान लेते हैं कि मैं भूल गया, यहाँ पर एक्चुअली मुझे सिंटैक्स के हिसाब से जो हमारे पास कोड लिखते हैं, हमारा सिंटैक्स इफ इफ वाला जो कंडीशन है उसका सिंटैक्स क्या है, कंडीशन के बाद में हमको कोलन लगाना होता है, लेकिन मैंने तो कोलन लगाया नहीं, मैं भूल गया मान लो, है ना। बहुत बार ऐसा होता है कि हमें कुछ करना होता है लेकिन हम भूल जाते हैं, हम भूल गए तो ये क्या करेगा, हमारा कोड चलेगा ही नहीं। तो इसने क्या किया, हमें एक सिंटैक्स एरर दिया और इसने बता दिया कि हमें कहाँ लगाना है, कौन सी लाइन में हमारी गड़बड़ी है। तो इसने बताया मुझे, तो इसने बताया मुझे कि हमारी जो लाइन नंबर 42 है तो मुझे एक्चुअली पूरा कोड नहीं पढ़ने पड़ेगा। जैसे ही मैं हज़ार लाइन का कोड था तो मुझे हज़ार लाइन का कोड नहीं पढ़ना पड़ेगा, मुझे डायरेक्ट लाइन नंबर 42 पे जाना है और ये देखना है इसने क्या किया, सिंटैक्स एरर, और उसने खुद ने ही बता दिया है कि मुझे ये लगाना चाहिए था यहाँ पर, है ना। तो मैं ये लगाऊंगा और मैं वापस से रन करता हूँ प्रोग्राम को, तो हमारा प्रोग्राम चल गया। क्योंकि हमारे प्रोग्राम ने कुछ आउटपुट इसलिए नहीं दिया है यहाँ पर क्योंकि ए और बी इक्वल नहीं है। अगर मैं इनको इक्वल कर देता हूँ तो अब मैं चलाता हूँ तो इसने हमारा जो आउटपुट आना था वो आउटपुट आ गया है हमारा। तो इस तरह से जो हमारे जो एरर्स है वो हमको हेल्प करते हैं हमारी कोडिंग में। हमको एरर्स क्या करते हैं, हमारी जो हमारी जो एरर्स है वो हमारे दुश्मन नहीं है, एक्चुअली हमारे फ्रेंड है एरर्स हमारे, जो हमको हेल्प करते हैं हमारा जो कोड है उसको और रिलायबल बनाने में और एफिशिएंट बनाने में। नेक्स्ट जो हम एरर की बात करेंगे वो टाइप एरर है। अब जैसे टाइप एरर में क्या होता है कि जैसे कि मान लेते हैं कि मैंने क्या किया कि एक स्ट्रिंग ले ली, एक स्ट्रिंग ले ली और मैं क्या कर रहा हूँ उस स्ट्रिंग को इंटीजर में कन्वर्ट करने की ट्राई कर रहा हूँ। जैसे कि मान लेते हैं कि मेरे पास एक स्ट्रिंग है, एस एक स्ट्रिंग है और इसमें मैंने कुछ लिख दिया है, कुछ भी लिख दिया है मैंने, और मेरे पास एक नंबर है एन जो कि मेरे पास टेन है, और मैं क्या कर रहा हूँ अब मैं प्रिंट करना चाह रहा हूँ एस प्लस एन को। तो जैसे मैं एस और एन को अगर ऐड करना चाहूँ तो इसने क्या किया, टाइप एरर दे दिया। तो मैं क्या कर रहा हूँ, ऐसी दो चीज़ों को ऐड करने की कोशिश कर रहा हूँ जो उनका टाइप ही सेम नहीं है, जैसे इंटीजर और यहाँ पर मेरे पास क्या है एक स्ट्रिंग है। तो ऐसी दो चीज़ें जिनका टाइप अलग है और उनको मैं ऐड करना चाह रहा हूँ, तो हमें एक टाइप एरर दे देगा कि आप ऐसी दो चीज़ों को ऐड करना चाह रहे हो जो कि सेम नहीं है। तो इसने टाइप एरर में कैन ओनली कॉन्कैटिनेट, यानी हम दो चीज़ों को ऐसी कोई जोड़ सकते हैं जो कि सेम है। इंटीजर इंटीजर के साथ जुड़ेगा और स्ट्रिंग स्ट्रिंग के साथ जुड़ेगी। मतलब नंबर टाइप को जो नंबर वाले हमारे पास वेरिएबल्स है उनको एक साथ जोड़ सकते हैं हम, जो स्ट्रिंग वाले हैं उनको एक साथ जोड़ सकते हैं। तो टाइप सेम होना चाहिए। तो हमारे पास इस तरह से टाइप एरर हमको हमारे हेल्प करता है कि हमने कहाँ गलती करी है, कोई टाइप एरर कर दिया है हमने, क्या किया है, कौन सा एरर कर दिया है। अब नेक्स्ट जो हम बात करते हैं नेम एरर की। अब नेम एरर में क्या होता है कि जैसे कि हमने कोई फंक्शन डिफाइन कर लिया, उसमें एक वेरिएबल डिफाइन किया मैंने जो कि उसके लिए लोकली है वो। अब वो जो फंक्शन जो वेरिएबल है वो फंक्शन के बाहर तो हम यूज नहीं कर सकते। जैसे कि मानते हैं, और एक एग्जाम्पल लेता हूं मैं, है ना, मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं कि डिफाइन करता हूं एक एफ फंक्शन, और इस फंक्शन में मैं क्या करता हूं, एक लोकली एक वेरिएबल डिफाइन करता हूं एक्स, और मैं लिख देता हूं एक्स में this is a local variable. ठीक है, मैंने फंक्शन डिफाइन किया है। अब मैं क्या करूंगा, प्रिंट करूंगा एफ को, एफ में से जो भी आता है उसको मैं प्रिंट करता हूँ। तो मैं यहाँ से इसको रिटर्न कर देता हूँ एक्स को, है ना। तो ये प्रिंट क्या कर देगा, अब मैं क्या कर, करना चाह रहा हूँ, एक्स को यहाँ पर एक्सेस करना चाह रहा हूँ। एक्स मेरा क्या है, लोकल वेरिएबल है, लेकिन मैंने, मैं क्या करना चाह रहा हूँ, इसको एक्स को, एक्स जो है इसके अंदर ही हम यूज कर सकते हैं। जो एक्स है उसको हमने डिफाइन कहाँ किया है, एफ जो हमारा फंक्शन है उसके अंदर, और हम इसको एक्सेस करना चाह रहे हैं एफ के बाहर। एफ के बाहर हो गया ना, ये बाहर यूज करना, एक्सेस करना चाह रहे हैं, तो हमको ये क्या है, एक एरर शो करेगा। तो इसने एक एरर शो कर दिया हमारे पास, उस एरर का नाम है हमारे पास नेम एरर। तो इसने बताया कि जो नेम एक्स है इज नॉट डिफाइंड। तो हम लाइन नंबर 459 पे जाएंगे, हम गए 459 पे और हमने चेक किया कि क्या दिक्कत है। तो इसने कहा कि जो एक्स है वो डिफाइंड नहीं है, इसमें डिफाइंड नहीं है, इसमें मतलब हमने एक्स को यहाँ पर कहीं पे डिफाइन ही नहीं किया, हमने डिफाइन किया है एक्स को लोकली। तो हमें पता चल जाएगा कि हमने गलती क्या करी है। तो इस तरह से हमारे पास जो एरर्स है वो हमारी हेल्प करते हैं हमको पता करने में कि हमने क्या गलती करी है, तो उससे हम हमारे कोड को क्या कर सकते हैं, वापस ठीक कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारा एरर है वो इंडेक्स एरर। अब जैसे कि मैंने एक लिस्ट बना ली है ना, और उस लिस्ट में मैं वो इंडेक्स एक्सेस करना चाहता हूँ जो कि वो लिस्ट में है ही नहीं, वो एलिमेंट एक्सेस करना चाहता हूँ जो कि वो लिस्ट में है ही नहीं। तो हमें क्या है कि वो आउट ऑफ रेंज चला जाएगा। तो आउट ऑफ रेंज चला जाएगा तो हमें क्या है, इंडेक्स एरर देगा, क्योंकि हमने एक इंडेक्स गलत लिखा है। जैसे कि मैं एग्जांपल लेता हूँ, मेरी एक लिस्ट है और इस लिस्ट में मैं नंबर ले लेता हूँ फॉर एग्जांपल 1 2 3, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं प्रिंट करता हूँ इस फंक्शन, इस लिस्ट के ए के जीरोथ एलिमेंट को, जीरो इंडेक्स को, जीरो इंडेक्स पे जो एलिमेंट है जीरो पे क्या है, 0 1 2, तो इंडेक्स कहाँ तक जा रहा है, 0 से 2 तक जा रहा है। और मैं एक प्रिंट करने का ट्राई करता हूं इस पर ए के इंडेक्स नंबर 3 पर, तो हमारे इंडेक्स कहां से कहां तक जा रहे हैं, 0 1 और 2 तक। 3 इंडेक्स तो हमारे पास लिस्ट में है ही नहीं, और ये एक्सेस करने की ट्राई कर रहा है, तो ये क्या करेगा, हमको एक एरर देगा। उसने क्या किया, इंडेक्स एरर शो किया और इसने बता दिया कि लाइन नंबर 462 पर ये गलती हुई है। क्या गलती हुई है कि हम आउट ऑफ इंडेक्स चले गए लिस्ट के। जैसे कि हम बहुत बार क्या कर रहे हो कि हमारे पास बिग चंक्स ऑफ डेटा होता है और हम उसको ट्रेवर्स कर रहे होते हैं, उसमें क्या क्या रीड कर रहे होते हैं डेटा को, और हम ऐसे इंडेक्स को एक्सेस करना चाहते हैं जो कि वो उस डेटा में है ही नहीं, है ना, आउट ऑफ रेंज चला जाए। तो उस तरह की प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए, उस तरह की प्रॉब्लम को पता करने के लिए हमारे पास इंडेक्स एरर है।
ताकि इस तरह की गलतियाँ हम ना करें। नेक्स्ट है हमारा की एरर। अब की एरर क्या होता है कि जैसे हमारे पास डिक्शनरी है और डिक्शनरी में की वैल्यू पेयर में हमारे पास डेटा होता है। हमने डिक्शनरी पे डिक्शनरी पे ऐसी की डाली जो कि उस डिक्शनरी में है ही नहीं, तो वो क्या बोलेगी कि ये की तो मेरे पास है ही नहीं, मैं तेरे को इसकी वैल्यू कहाँ से लाकर दूँ। तो जैसे कि हमने डिक्शनरीज पढ़ी थी हमारे, तो जैसे कि हमारे पास ये डिक्शनरी थी, राइट। अब ये डिक्शनरी है और मैं क्या कर रहा हूँ, एज को एक्सेस करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो की एज हमारे पास डिक्शनरी में है, तो उसने क्या किया, हमें एज हमारी प्रिंट कर दी। लेकिन मैं इस डिक्शनरी के, डिक्शनरी वन है हमारी, और इसके एक्स वाई मान लेते हैं कि मैं एक्स वाई जेड कोई की पास कर देता हूँ, तो ये क्या करेगा, मेरे को बोलेगा कि ऐसी तो कोई की एग्जिस्ट करती ही नहीं है डिक्शनरी में, आप एक्सेस करने की कैसे ट्राई कर रहे हो। तो इसने क्या किया, मेरे को एक की एरर दे दिया कि एक्स वाई जेड जो है ऐसी कोई की है ही नहीं इस डिक्शनरी में। तो इस तरह से हमारे पास जो एरर्स है वो हमारी हेल्प करते हैं हमको जो हमारी गलतियां है उसको पता करने में। अब वैल्यू एरर के बारे में समझते हैं। अब वैल्यू एरर जब होता है, जब जैसे हमने एक फंक्शन लिखा, ठीक है, और मैंने क्या किया, उस आर्ग्यूमेंट में मेरे को देना था एक इंटीजर, ठीक है। अब मैंने क्या किया, उस आर्ग्यूमेंट, जैसे मेरे पास क्या होता है कि एक फंक्शन होता है और फंक्शन के अंदर हम क्या करते हैं कि एक आर्ग्यूमेंट पास करते हैं। इस आर्ग्यूमेंट में मैंने देना था, मैंने जब डिफाइन किया था फंक्शन तो इसमें क्या दे रहा था, मैं एक इंटीजर पास कर रहा था, लेकिन मैंने क्या किया यहाँ पर अब स्ट्रिंग पास कर दिए। तो जो मेरे पास कोड था मेरे पास यहाँ पर, तो वो मैंने लिखा था इंटीजर के हिसाब से कि यहाँ पर मेरे पास जो आएगा वो इंटीजर आएगा, लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ, स्ट्रिंग को फिर मैं कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ इंटीजर में। तो इंटीजर एज ए इंटीजर मान के कन्वर्ट, एज ए इंटीजर मान के मैं कोड को ट्राई कर रहा हूँ, उस पर कोड ट्राई कर रहा हूँ, तो वो क्या दे देगा मेरे को, वैल्यू एरर दे देगा कि आपने जो फंक्शन में पास किया है वो गलत है। तो इस तरह से हमारे पास, जैसे कि अब हमने कोड में क्या गलती करी है, कहाँ गलती करी है, किस तरह की गलती करी है, तो ये हमारे पास हमारे पास जो एरर्स है हमको बताते हैं, हमारी हेल्प करते हैं हमको ढूंढने में कि हमने गलती क्या कहाँ करी है। इनपुट आउटपुट एक्सप्रेशन में क्या होता है कि जैसे कि हम कुछ इनपुट देते हैं, कुछ आउटपुट देते हैं स्क्रीन पर। जैसे कि हमने एक एक फाइल है मेरे पास, एक टेक्स्ट फाइल है, और उसमें से मैं क्या कर रहा हूँ, रीड कर रहा हूँ। तो रीड करते समय हमारे पास कुछ एरर आ जाता है, कुछ उसमें इस तरह से कुछ प्रॉब्लम आ गई, जिस तरह से हम रीड करना चाह रहे थे उस तरह से वो रीड नहीं हो पा रही है। तो ये क्या कर देगा, हमको इनपुट एक रीडिंग एरर दे देगा, इनपुट एरर दे देगा कि हम ना रहे जो रीडिंग करते टाइम है ना उसमें एरर आ गया है। जैसे हमने कोई फाइल बनाई है और फाइल में हम डेटा को क्या कर रहे हैं, राइट कर रहे हैं, यानी उसमें हम लिख रहे हैं डेटा को, और लिखते समय हमें कुछ क्या है, कुछ एरर आ गया कि वो हमें शो कर देगा कि हमारे पास कहाँ एरर आ गया है और कौन सी फाइल में क्या एरर आया है। तो हमें क्या है पता चल जाएगा इससे कि हमारे पास कहाँ और किस तरह का एरर आया है। तो हम उसी प्रॉब्लम पे काम करेंगे, उसी को सॉल्व करने के लिए काम करेंगे।
अगला है हमारे पास division error, zero division error. अब मान लेते हैं मैं किसी नंबर को ज़ीरो से डिवाइड करने की ट्राई कर रहा हूँ, जैसे मेरे पास एक एन नंबर है टेन और मैं प्रिंट करना चाहता हूँ n divided by zero. Syntax मेरा सही है, कोई दिक्कत नहीं है कहीं पे भी, है ना, सिंटेक्स मैंने सारे सही लिखे हैं, लेकिन मैंने एक गलती कर दी है कि मैं किसी नंबर को अगर ज़ीरो से डिवाइड करता हूँ तो वो इनफाइनाइट इनफाइनाइट नंबर दे देता है हमको, है ना, एक बहुत बड़ा नंबर। तो यहाँ पर हम इनफाइनाइट नंबर तो जनरेट कर नहीं सकता है मशीन, तो वो हमको डिवीजन एरर देता है क्योंकि हम किसी नंबर को ज़ीरो से डिवाइड नहीं कर सकते। तो उस कंडीशन में क्या करता है, हमको जो हमारा कंपाइलर है वो एक डिवीजन एरर शो करता है। अगर हम इसको रन करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर आउटपुट में क्या आया, जीरो डिवीजन एरर इसने शो किया, और कहाँ किया, कौन सी लाइन पे हमने क्या गलती करी है उसने ये, ये सब हमको बता दिया है। और इसने बताया कि हमने जो डिवीजन कर रहे हैं हम वो ज़ीरो से कर रहे हैं, तो हमारे पास हमने ये एक गलती करी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इनपुट एरर की। जैसे कि हम यहाँ पर मॉड्यूल इंपोर्ट कर रहे इंपोर्ट कर रहे थे, जैसे काउंटर मॉड्यूल है हमारे पास इंपोर्ट कर रहे थे, काउंटर इंपोर्ट कर रहे थे हमारे कलेक्शन मॉड्यूल्स में से, टाइम हमारे पास एक मॉड्यूल है, रैंडम हमारे पास एक मॉड्यूल है। लेकिन मान लेते हैं कि ऐसा कोई मॉड्यूल मैं इंपोर्ट करना चाहता हूँ कि जो कि मेरे पास है ही नहीं, हमारे Python में हमने वो इंस्टॉल ही नहीं कर रखा है वो मॉड्यूल, तो उसमें क्या करेगा, हमको एक एरर शो करेगा कि ये मॉड्यूल हमारे पास नहीं है, हम इस मॉड्यूल को लोड नहीं कर पा रहे। जैसे कि मैं करता हूँ इंपोर्ट एक्स वाई जेड एक मॉड्यूल को मैं इंपोर्ट करना चाह रहा हूँ, तो ये क्या करेगा, मेरे को एक एरर शो करेगा कि ये मॉड्यूल तो हमारे पास है ही नहीं, हम कहाँ से इसको इंपोर्ट करें। तो इसने क्या किया, मॉड्यूल नॉट फाउंड एरर, तो इसने एक इंपोर्ट, तो इसने हम मेरे को बता दिया कि तुम हमने गलती कहाँ करी है, कौन सी लाइन पे गलती करी है, और हम कौन सा मॉड्यूल है जिसको हम लोड करवाना चाहते हैं लेकिन वो मॉड्यूल एग्जिस्ट नहीं करता है। तो इस वीडियो में पढ़ा है कि हमारे पास किस तरह से हमारे पास जो हमारे पास जो एरर्स हैं, हमें जो कंपाइलर हमें एरर शो करता है वो किस तरह से हमारे पास हमारी कोडिंग में हेल्प करता है। नेक्स्ट हम वीडियो में बात करेंगे एडवांटेज एंड डिसएडवांटेजेस के बारे में, एक्सेप्शन हैंडलिंग के बारे में, एंड एरर और एक्सेप्शन में डिफरेंस क्या है, उन सब के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तब तक के लिए आपके लिए एक एक्सरसाइज रहेगी, जैसे कि आपको क्या करना है कि ये जो सारे अभी हमने जितने भी एक्सेप्शन पढ़े उन सभी को ट्राई करना है, सिंटैक्स एरर को, टाइप एरर को, नेम एरर को, जो हमने अभी तक कोड किए, लिस्ट पढ़ी है, टपल पढ़े, डिक्शनरीज पढ़ी है, फंक्शंस पढ़े, इन सभी पे क्या करना है, उन सभी जो हमारे एक्सेप्शन है उनको खुद से ट्राई करना है एक एक बार, एक एक बार, ताकि हम जब इनको एक्सेप्शन हैंडलिंग को पढ़ रहे हों तो हमें पता हो कि कौन सा एरर किस तरह पे काम करता है और कौन सा एरर कब हमें रिटर्न करता है, कब हमारे पास कौन सा एरर जनरेट होता है।